कहते हैं जीवन के तमाम मुश्किलों का तमाम सवालों का जो हल है जो जवाब है वो गीता में नहित है और इसी लिए सरकार ने G20 के अंदर ये एक आर्टिफिशल इंटेलिजेंस से प्रेरित होकर आस्क गीता करके एक सिस्टम यहाँ बनाया है जिसमें अंग्रेजी और दोनों ही भाषा को रखा गया है ताकि जो भी विदेशी मेहमान हमारे बाहर से आ रहे हैं वो किसी भी तरह का सवाल गीता के द्वारा पूछ सकते हैं संस्कृत के श्रोकों को बहुत आसानी से इसके अंदर डाला गया है और उसका जो जवाब है जो अर्थात है जो उसका उदेश है उसको एक्स्प्लेंग किया गया है यह देखी है सिंपल चीजें बताई गई हैं सबसे पहले हमें अपनी इसमें जो डिटेल है वो डालनी होगी और उसके बाद यहां पे हमें अपनी उम्र जो है वो बतलानी होगी और फिर लिंग चुन के आगे बढ़ना होगा अब यह आप देखें ask any questions related to your life यानि कि अपने जीवन की समस्याओं के बारे में कोई भी सवाल आप गीता से पूछ सकते हैं मात्र 15 से 20 सेकिंड में आपको इसका उत्तर मिलेगा सवाल है कि अगर दुनिया में सब कुछ पहले से ही ते है अगर भाग्य में सब कुछ पहले से ही नहित है तो आखिर कर्म करने की जरुवत क्या है इस तरह के सेक्डो सवाल जो हमारे मन में आते हैं हमारे मस्तिष्क में आते हैं उसके जवाब इसमें नहित है यह देखिए हम ढूणना चाहते हैं तो मात्र 15 से 20 सेकंड का इंतजार हमें करना होगा और यहां बकाइदा इस सवाल का जवाब संस्कृत के श्लोक को अंग्रेजी में जो है उसका जवाब convert किया गया है और यह आप देखें श्रीकृष्षन says that यह पूरा जवाब जो है यहां पे कृष्षन का जवाब संस्कृत में फिर अंग्रेजी में दिया गया है इसी तरीके से अगर कोई भी भारतवासी हिंदी में अपने जीवन के समस्याओं का समधान चाता है तो इस artificial intelligence से प्रेवित होके बनाई गई गीता जो यहां पे हम देख रहे हैं आस्क गीता इसको वो यहां पे सवाल आके पूछ सकता है तो जीटपंटी में जो हमारे विदेशी मेहमान आ रहे हैं उनके लिए बड़ाई खास काउंटर यहां पे तयार किया गया है जो निश्चित तोर पे उनके अपने नीजी जीवन के सवालों के जवाब देने के लिए यहां पे उनको जरूर खींच के लाएगा सुनील के साथ शिवांग मातोर टीवी नाइट